नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अतुल श्रीवास्तव और स्वागत है आपका Nexus GS में। UPPCS mains UPPCS mains के लिए आंसर राइटिंग प्रोग्राम स्टार्ट कराया जा रहा है Nexus GS की तरफ से और अब ये आपका रेगुलर बेसिस पे चलेगा। जैसे आप सभी को पता है इस चीज़ के बारे में, Nexus GS की तरफ से जो बैच है UPPCS और समीक्षा अधिकारी के रेगुलर पूरे साल चलता है। उसी तरह से अब UPPCS MAINS के लिए भी आपका ये बैच रेगुलर बेसिस पे चलेगा और मंथली बेसिस पे चलेगा, जिससे आपकी तैयारी लगातार बनी रहे। तो जो कमियां नज़र आती हैं वो सबसे बड़ी यही है कि लास्ट टाइम पे आपको एक महीने या दो महीने का समय मिलता है और उस एक से दो महीने में आप मेंस में बहुत अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाते हैं। तो इसकी वजह से मेंस के लिए आंसर राइटिंग प्रोग्राम जो है स्टार्ट कराया जा रहा है और ये आपका सेकेंड ऑफ जनवरी 2020 से ट्वेंटी वन से स्टार्ट किया जाएगा। तो इसमें आपका डेली तीन क्वेश्चंस दिए जाएंगे आपको और उन तीन क्वेश्चंस के मॉडल आंसर आपको दिए जाएंगे और फिर नाइट में आपको बताया जाएगा कि कौन से क्वेश्चन में आपने कहाँ पे गलतियाँ की हैं और किस प्रकार से आपको लिखने पर आंसर जो है आपका जो मार्किंग है वो बेहतर हो सकती है, कैसे नंबर और बेहतर आ सकते हैं। ठीक है, तो इसके लिए जो बैच है वो आपका सेकेंड ऑफ जनवरी 2021 से स्टार्ट किया जाएगा। फ़िलहाल यूट्यूब पे आपको डेली एक क्वेश्चन ज़रूर दिया जाएगा और इसके बारे में ब्रीफ डिस्कशन भी होगा कि क्यों महत्वपूर्ण है और क्यों आपके एग्जामिनेशन में ये पूछा जा सकता है। ठीक है, और पूरा का पूरा शेड्यूल आपको दिया जाएगा, जैसे कि जी एस वन जो है सोमवार मंगलवार को दिया जाएगा, जी एस टू बुधवार को, जी एस थ्री बृहस्पति और शुक्रवार को और जी एस फोर जो है वो शनिवार को। ये आपका शेड्यूल चला करेगा हमेशा के लिए। ठीक है, शेड्यूल के बारे में जो लिस्टिंग है वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दी जाएगी, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। Nexus GS का टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको हर एक जगह मिल जाएगा। गूगल पर भी आप लिखोगे Nexus GS Telegram channel तो मिल जाएगा, और नहीं भी मिलता है तो इसी वीडियो के जो पहला कमेंट होगा वहाँ पे हम इस जो चैनल का लिंक है वो अपलोड कर देंगे, वो आप लोग देख सकते हैं। तो ये अब एग्ज़ामिनेशन जो पास करने का फंडा है सिर्फ और सिर्फ एक ही है कि जितना ज़्यादा आपकी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस अच्छी होगी उतना बेहतर आप प्रदर्शन लास्ट में कर पाओगे। और शुरुआत आपको अभी से करनी पड़ेगी क्योंकि एक दो महीने में फिर हो पाना मुश्किल हो जाता है, थोड़ा सा भाग दौड़ बहुत ज़्यादा हो जाती है। चले आज का कुछ जो क्वेश्चन है उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। आज क्वेश्चन अपलोड कर दिया गया है, आप हमारे प्रोफाइल पर जाके देख सकते हैं। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम से रिलेटेड है। तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 किस प्रकार उपभोक्ताओं को सशक्त करने में मदद करेगा और इस अधिनियम से उपभोक्ताओं को होने वाले लाभों की चर्चा करते हुए अधिनियम के प्रमुख प्रावधानों का विश्लेषण करें। तो ये आपका पहला क्वेश्चन है जिसको 250 शब्दों में अगर आप लिख सकें तो बेहतर होगा। 250 शब्दों में लिखेंगे तो मार्किंग या फिर बोल सकते हैं कि क्वेश्चन जिस प्रकार से होगा। फिलहाल मैं 250 शब्दों में आपको बता दूंगा और उसके बाद जैसे कम शब्दों में आता है तो कम शब्दों में भी आप इसको लिख सकते हैं।
तो जो आपको क्लास में दिया जाएगा, मतलब जब आप बैच ले लेंगे तो आपको मॉडल आंसर दिया जाएगा। जो बताया जाएगा वो तो बताया जाएगा, इसके अलावा क्वेश्चन के साथ मॉडल आंसर भी दिया जाएगा। जैसे ये क्वेश्चन है तो इसका एक मॉडल आंसर आपको दिया जाएगा, फिर आपको उसको स्वयं लिखना है, ठीक है। और ये आपको मॉर्निंग में दे दिया जाएगा और नाइट में आपको उस आंसर का आ, देख लिया जाएगा कि कितना आपने सही लिखा है, कहाँ पे आपने गलतियाँ की हैं। तो ये गलतियाँ जो हैं एक दिन में नहीं सुधर जाती हैं, समय लगता है, थोड़ा सा समय लगेगा। जब आप लगातार लिखते जाओगे तो चीज़ें आपके लिए बेहतर होती जाएंगी। चलिए अब हम लोग इस क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के बारे में। तो ये आप सभी को पता है, ये 2021 मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट है, 2020 मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये अभी चर्चा में चल रहा है। तो बात है 20 जुलाई 2020 की, नए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 को लागू किया गया और यह जो अधिनियम है वो उपभोक्ताओं को सशक्त करने के साथ उन्हें इसके विभिन्न अधिसूचित जो नियम हैं और प्रावधान हैं उनके माध्यम से उनके अधिकारों की रक्षा करने के लिए प्रतिबद्ध हैं। और यह अधिनियम जो है कई तरह के उपभोक्ताओं को लाभ प्रदान करेगा। कुछ बिंदुओं के माध्यम से अगर हम लोग इसको देखें तो आपको ये बात बहुत अच्छे से पता होगा, अगर आप प्रीलिम्स की तैयारी किए हैं, कि नया जो अधिनियम है वो पुराने उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 वाला, उसकी तुलना में तीव्रता से और कम समय में कार्यों का निपटान करेगा। पहले के जो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम है उन्नीस सौ छियासी वाला, उसमें न्याय के लिए एकल बिंदु पहुंच दी गई थी, जिसमें काफ़ी समय लग जाता था। और केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण जो प्राधिकरण है सीसीपीए, उसके माध्यम से अधिनियम में एक त्वरित न्याय की व्यवस्था की गई है, मतलब एक तेज न्याय की व्यवस्था की गई है। जो भ्रामक विज्ञापन होते हैं, गलत तरीके के विज्ञापन होते हैं, उनके कारण उपभोक्ताओं में भ्रम की जो स्थिति है वो बनी रहती है तथा उत्पादों में जो मिलावट है उसके कारण उनके स्वास्थ्य पर एक प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। भ्रामक विज्ञापन और मिलावट के लिए कठोर सजा का प्रावधान है ताकि इस तरह के मामलों में कहीं ना कहीं कमी आए। जो दोषपूर्ण उत्पाद हैं या सेवाएं हैं उनको रोकने के लिए निर्माताओं और सेवा प्रदाताओं की जिम्मेदारी का प्रावधान होने से उपभोक्ताओं को छानबीन करने में अधिक समय बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं होगी। इसके अलावा उपभोक्ता आयोग से संपर्क करने में आसानी और प्रक्रिया का सरलीकरण हो चुका है। तो इस अधिनियम में उपभोक्ताओं के कुछ अधिकारों को भी स्पष्ट किया गया है, जैसे ऐसी वस्तुओं और सेवाओं की मार्केटिंग के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करना जो जीवन और संपत्ति के लिए कहीं ना कहीं जोखिमपूर्ण हो। इसमें अगर आप करंट ओरिएंटेड कोई भी टॉपिक डाल देते हैं, एग्जाम्पल डाल देते हैं, तो उसमें आपको मार्किंग अच्छी मिलती है, ठीक है। इसके अलावा वस्तुओं या सेवाओं की जो गुणवत्ता है, मात्रा है, शुद्धता है और जो मानक है और मूल्य है उनकी जानकारी प्राप्त करना। इसके अलावा प्रतिस्पर्धी मूल्य पर वस्तु और सेवा उपलब्ध कराने का आश्वासन प्राप्त होना, अनुचित या फिर जो प्रतिबंधित व्यापार की स्थिति है उसमें कहीं ना कहीं मुआवजे की मांग करना। इसके अलावा जो अन्य प्रावधान हैं उनको भी हम लोग देख सकते हैं, जैसे ई कॉमर्स एवं अनुचित व्यापार आभासों पर नियम जो है।
तो सरकार जो है इस अधिनियम के तहत उपभोक्ता संरक्षण मतलब ई कॉमर्स नियम 2020 को भी अधिसूचित करेगी, जो कुछ हैं, जैसे ई कॉमर्स संस्थाओं को, उपभोक्ताओं को return, refund, exchange, warranty, guarantee, delivery, ship payment और भुगतान के तरीके हो गए, शिकायत निवारण तंत्र हो गया, भुगतान संबंधी विधियों की सुरक्षा और उत्पत्ति के स्थान से संबंधित जानकारी देना। जैसे कि ऑनलाइन सभी लोगों को पता है कि ऑनलाइन चीज़ें हो रही हैं बहुत ज़्यादा, तो उसके ऊपर किस तरह से नियम बनाए जाएँ, कैसे कैसे क्या चीज़ें की जाएँ जिससे कि रेगुलेटिंग रहें चीज़ें और लोगों के लिए बेहतर चीज़ें हो सके। तो इन प्लेटफॉर्मों को करीब 48 घंटे के अंदर किसी भी उपभोक्ता की शिकायत को सुनना होगा और शिकायत प्राप्त करने के एक महीने के भीतर शिकायत का निवारण करना होगा तथा इस हेतु शिकायत अधिकारी की भी नियुक्ति करनी होगी। उपभोक्ता संरक्षण जो ई कॉमर्स है नियम 2020, उसमें अनिवार्य है, सलाहकारी नहीं होता है। इसके अलावा ये नियम जो है ई कॉमर्स कंपनियों को अनुचित मूल्य के माध्यम से अनुचित लाभ प्राप्त करने के उद्देश्य से किए जाने वाले वस्तु या सेवाओं की कीमत में हेर फेर करने से भी कहीं ना कहीं रोकते हैं। हाँ, एक चीज़ और आपको पता होना चाहिए, भ्रामक विज्ञापनों के लिए भी जुर्माने की बात कही गई है। तो जो सीसीपीए है, मतलब केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण है, उसमें झूठे या भ्रामक विज्ञापन के लिए मैन्युफैक्चरर या फिर एंडोर्सर पर करीब 10 लाख का जुर्माना लग सकता है और अगर दोबारा अपराध की स्थिति हुई तो ये जुर्माना करीब 50 लाख तक बढ़ सकता है। तो मैन्युफैक्चरर को दो वर्ष की कैद की सज़ा भी हो सकती है, जो हर बार जो हर बार आपका अपराध करने पर करीब पाँच वर्ष बढ़ सकती है। तो कहीं ना कहीं आप ये देख रहे होंगे कि इन चीज़ों पर बहुत ज़्यादा लगाम लगाई जा रही है और चीज़ें बढ़ाई जा रही हैं। उत्पाद की ज़िम्मेदारी होगी। देखिए, जो उत्पाद होता है उसकी ज़िम्मेदारी का अर्थ होता है कि उत्पादक जो है मैन्युफैक्चरर, सर्विस प्रोवाइडर या विक्रेता की ज़िम्मेदारी होगी। या उसकी ज़िम्मेदारी है कि वह किसी ख़राब वस्तु या सेवा के कारण होने वाले नुकसान या क्षति के लिए उपभोक्ताओं को मुआवजा दे। मुआवजा का दावा करने के लिए उपभोक्ता को अधिनियम में उल्लिखित जो खराबी है या फिर दोष से जुड़ी कम से कम एक शर्त को साबित करना होगा। आ, आप इसमें जो डाल सकते हैं एग्जाम्पल में किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के बारे में डाल सकते हैं कि यहाँ से इस तरह की चीज़ें मिली और इस तरह की चीज़ें फिर हुई। ये सब अगर चीज़ें डालेंगे तो आपकी मार्किंग बेहतर होती है और बाकी बहुत सारी चीज़ें आपको बताई जाएँगी जब आप क्लास में एडमिशन ले लोगे कि किस तरह से मार्क आपके अच्छे आते हैं, मार्क्स आपके रेगुलर बेसिस पे अच्छे आते हैं। और अभी जो रिसेंट में रिज़ल्ट आया है 2019 का मेंस का, तो उसमें हमारे यहाँ से दो सिलेक्शन हुए हैं फिर से और ये लगातार पिछले पाँच वर्षों से लगातार सिलेक्शन होते चले जा रहे हैं, नई बात नहीं है। UPPCS में ख़ास तौर पर Nexus GS का लगातार एक बना हुआ है। जितने भी सिलेक्शन होते हैं वो क्लास से इसलिए होते हैं क्योंकि ये लगातार कार्य कर रहे हैं सभी लोग। तो अब बात करेंगे केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण के बारे में, इसका क्या मतलब है, इसका गठन क्यों हुआ। तो केंद्र सरकार उपभोक्ताओं के अधिकार को बढ़ावा देना, संरक्षण और उन्हें आपका लागू करने के लिए केंद्रीय जो उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण है उसका गठन करेगी। तो ये अथॉरिटी जो है उपभोक्ता अधिकारियों के उल्लंघन, अनुचित व्यापार और भ्रामक विज्ञापनों से संबंधित मामलों को विनियमित करेगी। महानिदेशक की अध्यक्षता में सीसीपीए की एक अन्वेषण शाखा, मतलब जो इन्वेस्टिंग विंग होती है वो होगी, जो ऐसे उल्लंघनों की जांच या फिर इन्वेस्टिगेशन कर सकती है। इसके अलावा उपभोक्ता विवाद निवारण कमीशन भी बनाया गया है, इसका गठन किया गया है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं चीज़ें जो हैं लगातार अपडेट हो रही हैं। और अगर हम लोग निष्कर्ष पे आएँ तो तीन दशक पुराने उपभोक्ता संरक्षण कानून 1986 की जगह नए उपभोक्ता संरक्षण कानून होने से पुराने जो नियम की खामियाँ हैं उनको दूर किया गया है और इस अधिनियम के लागू होने से उपभोक्ताओं को बहुत तेज़ी से न्याय मिल सकेगा। वहीं बढ़े हुए अधिकारों और न्याय क्षेत्र के साथ यह उपभोक्ताओं की शिकायतों का निपटान भी करेगा। जिस तरह से ऑनलाइन चीज़ें आ रही हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि ये सारी चीज़ें होना ज़रूरी था। तो आप लोगों को एक चीज़ बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी कि किस तरह से हमें क्या चीज़ें पढ़नी होती हैं जो एग्जामिनेशन ओरिएंटेड होती हैं, ठीक है। अगर आपने ये क्वेश्चन नहीं पढ़ा है तो ऑब्वियस सी बात है कि आपकी तैयारी में कहीं ना कहीं कमी है, क्योंकि टॉपिक चर्चा में है और पुराना भी उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम हो चुका है, उससे रिलेटेड प्रीलिम्स में एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब का था, तो 1986 का था, ठीक है। तो वो आपको समझ में आ चुका है पूरी तरह से। तो कुल मिलाकर आपको एक बात बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए कि अगर आपको एग्जामिनेशन क्लियर करना है तो प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू तीनों चीज़ों पर फोकस रहना चाहिए। प्रीलिम्स का बैच रेगुलर बेसिस पे चलता है Nexus GS में, कभी भी आ, कोई बैच ऑफ नहीं किया गया है। पिछले पाँच वर्षों से लगातार सिलेक्शन भी हो रहे हैं और लगातार ये बैच भी रनिंग है, ठीक है। इसके अलावा मेंस के लिए अब से स्टार्ट किया जाएगा, ये आपका मेंस मेंस की आंसर राइटिंग प्रोग्राम जो है वो रेगुलर बेसिस पे अब चलेगा, मंथली बेसिस पे चलेगा। मंथली इसकी फ़ीस आप डिपॉजिट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं आएगा। तो मंथली फ़ीस इसलिए जा, लिया जाता है Nexus GS की तरफ से, जिससे कभी आपको ये लगे कि हाँ यार हमको कहीं ना कहीं सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रहा है या फिर हमारे एक्वायर तरीके से चीज़ें नहीं हो रही हैं, तो आप ड्रॉप कर सकते हैं, क्लास छोड़ सकते हैं और दूसरी जगहों पे आप जाके देख सकते हैं क्या हमसे बेहतर चीज़ें मिल रही हैं। अगर हमसे बेहतर मिल रही हैं तो ऑब्वियस सी बात है आप ज्वाइन कर सकते हैं। वैसे नॉर्मली ऐसा होता नहीं है कि आपको ऐसी चीज़ें मिलेंगी, क्योंकि हम अपना बेस्ट यहाँ पे देने की कोशिश करते हैं और पिछले पाँच सालों में बेस्ट दिया भी है। चलिए फिलहाल UPPCS mains 2020 daily answer writing program के लिए, मतलब 26 दिसंबर 2020 की क्लास के लिए इतना ही। Thank you so much. और आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, फेसबुक प्रोफाइल से जुड़ सकते हैं। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। Thank you so much.